एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया गया है। उस प्रेस रिलीज़ में उन्होंने मेंशन किया है कि इसकी इंटीग्रिटी को, एग्ज़ाम की इंटीग्रिटी को और सेंसिटिविटी को देखते हुए एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जाता है। एट द लास्ट मोमेंट 10 घंटे पहले एग्ज़ाम से एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जा रहा है। NEET-PG के एग्ज़ाम को जो कंडक्ट करवा रहा है, NEET UG के जो एग्ज़ाम को कंडक्ट करवा रहा था एनटीए, सब पे सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, तत्काल प्रभाव से होनी चाहिए। 10 घंटे पहले कोई एग्ज़ाम कैंसिल होते सुना है? पूरे देश का सेंटर लेवल पे एग्ज़ाम कैंसिल होना मतलब ये इंडिया पे, भारत पे एक धब्बा लग रहा है। एनटीए डीजी जो सुबोध कुमार जी थे उनको हटाया है, प्लस जो सीबीआई का प्रोब होने वाला था वो अभी तक नहीं हुआ है। हमारी मांग अभी भी ये है कि सीबीआई की प्रोब इसमें इन्वेस्टिगेशन, थोरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। Ministry of health and family welfare की तरफ से एक प्रेस रिलीज आया है जिसमें कि NEET-PG 2024 का जो एग्ज़ाम था जो कि कल होने वाला है और आठ होने वाला था, मैं बोलूँगा आठ बजे सुबह रिपोर्टिंग टाइम था, नौ से साढ़े बारह बजे का टाइमिंग था और वो एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया गया है। उस प्रेस रिलीज़ में उन्होंने मेंशन किया है कि इसकी इंटीग्रिटी को, एग्ज़ाम की इंटीग्रिटी को और सेंसिटिविटी को देखते हुए एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जाता है। एट द लास्ट मोमेंट 10 घंटे पहले एग्ज़ाम से एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जा रहा है। मतलब ये बहुत ही एक NEET UG के बाद एक नया स्कैम, NEET UG का स्कैम हुआ। इसका मतलब सरकार को ये पूरा पूरा भरोसा था कि एग्ज़ाम पेपर लीक हुआ है। ये पहले NEET UG का एग्ज़ाम लीक हुआ, उसके बाद भी अभी तक सरकार ये काम चल ही रही है। उसके बाद NEET-PG जो कि डॉक्टर्स का एग्ज़ाम है, दो लाख एमबीबीएस डॉक्टर्स इस एग्ज़ाम को देने वाले हैं NEET-PG को, इतना बड़ा एग्ज़ाम है ये। दस घंटे पहले लोग कहाँ कहाँ सेंटर से 500 किलोमीटर कोई कहाँ से दूर से आया हुआ है, जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ पूरा खिलवाड़ किया जा रहा है, ये उनकी हेल्थ के साथ मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है ये सरकार के द्वारा। Ministry of health as well as ministry of education सभी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। ये कोई तरीका नहीं होता। एट द लास्ट मोमेंट पे उन्होंने ये बोल दिया, जवाब दे दिया कि इंटीग्रिटी देखते हुए एग्जाम को पोस्टपोन किया जा रहा है। उन स्टूडेंट्स का हम सरकार से यही अनुरोध करते हैं, इस पे सख्त से सख्त कदम उठाए। NEET-PG के एग्ज़ाम को जो कंडक्ट करवा रहा है, NEET UG के जो एग्ज़ाम को कंडक्ट करवा रहा था एनटीए, सब पे सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, तत्काल प्रभाव से होनी चाहिए, तभी मेडिकल एजुकेशन सिस्टम जो भारत का पूरी तरह से विफल हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, मैं कहूँगा बर्बाद हो चुका है, वो तभी वापस रीबिल्ड होगा, तभी वापस उसमें जो ट्रस्ट है स्टूडेंट्स में वो वापस आएगा।
एनटीए डीजी को भी हटा दिया गया है उसको।
बिल्कुल एनटीए डीजी जो सुबोध कुमार जी थे उनको हटाया है, प्लस जो सीबीआई का प्रोब होने वाला था वो अभी तक नहीं हुआ है। हमारी मांग अभी भी ये है कि सीबीआई की प्रोब इसमें इन्वेस्टिगेशन, थोरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। एनटीए की कमेटी जो हाई पावर कमेटी जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने गठित की है, वो ठीक है, एक कमेंडेबल स्टेप है। एक यूजीसी नेट का एग्जाम इन्होंने तत्काल प्रभाव से विद इन 24 आवर्स जो कैंसिल कर दिया था, वो एक कमेंडेबल स्टेप था गवर्नमेंट के लिए। बट ये बार बार क्यों हो रहा है? और नीट यूजी जो डेढ़ दो महीने से चल रहा है, स्टूडेंट्स कन्फेस कर दिए उस पर कि एग्जाम मुझे मिला है। उसके बाद बिहार पटना पुलिस में वो पकड़ा गया एग्जाम, सब कुछ हो गया, एफआईआर दर्ज होगी, गिरफ्तारी होगी, उसके बावजूद भी सरकार को ये दिक्कत आ रही है उसको एग्जाम कैंसिल कराने में या री एग्जाम करने में। NEET PG exam होने से पहले लीक हो रहा है, सरकार को पता चल रहा है। अगर उसको इतनी परवाह है सेंसिटी की, इंटीग्रिटी की, तो वो पहले ही उसको कैंसिल करते ना। दस घंटे पहले कोई एग्जाम कैंसिल होते सुना है? पूरे देश का सेंटर लेवल पे एग्जाम कैंसिल होना मतलब ये इंडिया पे, भारत पे एक धब्बा लग रहा है कि कोई भी इसका मतलब आप एग्जाम कंडक्ट करवा ही नहीं सकते हो। आप सरकार अगर नीट यूजी पीजी जो मेडिकल एजुकेशन का सबसे बड़े एग्जाम है, ये एग्जाम नहीं कंडक्ट करवा सकती, तो मुझे लगता है हेल्थ मिनिस्टर को भी इस्तीफा दे देना चाहिए।
अब आपकी क्या कहना है, आपकी क्या मांग है जो?
मांग हमारी यही है कि नीट यूजी पीजी जो भी अथॉरिटीज़, इनको अप्रोप्रिएट अथॉरिटीज़ बॉडीज़ जो कंडक्ट करवा रही हैं, उन पे सख्त से सख्त तत्काल प्रभाव से कार्रवाई हो और साथ ही साथ इसको पीएमओ खुद एड्रेस करें। वो परीक्षा पे चर्चा करते हैं। मेरी उनसे ये एक बहुत विनम्र निवेदन है कि कृपया करके प्लीज़ नीट पे एक बार चर्चा कीजिए, प्लीज़ नीट पे चर्चा कीजिए।